शुरुआत कुछ आज के जो हालात चल रहे हैं उससे कर रहा हूँ कि नफ़रत ने अजब आग लगाई लोगों, नफ़रत ने अजब आग लगाई लोगों, बदली है सियासत की लड़ाई लोगों। नफ़रत ने अजब आग लगाई लोगों, बदली है सियासत की लड़ाई लोगों। हिंदू भी मज़े में है, मुसलमान भी मज़े में, किस बात से लड़ते हो लड़ाई लोगों। शुक्रिया। किस बात से लड़ते हो लड़ाई लोगों। शुक्रिया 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 शुक्रिया। और ये जितने भी लोग अपने गांव, कस्बा या किसी छोटे टाउन से आए हैं और यहाँ अपनी पढ़ाई या अपनी ज़िंदगी के आगे सफ़र में बढ़े हैं, तो एक दादी का और नानी का जो घर होता है उससे बहुत रिलेट करेंगे ये शेर। ये मैंने लिखा था कि वो ज़मीं जो हर लम्हा मुझे बुलाती है, वो ज़मीं जो हर लम्हा मुझे बुलाती है, दीवारें उस घर की मेरा बचपन मुझे दिखाती हैं। जब भी आप जाते हो घर में और आप देखते हो पुराना जो एक हवेली रहती है तो उससे रिलेटेड है कि जो ज़मीं हर लम्हा मुझे बुलाती है, दीवारें उस घर की मेरा बचपन मुझे दिखाती हैं, जिसकी मिट्टी की हवा रूहे सुकून दिलाती है, जिसके आंगन से फूलों की महक आती है, और अजीम जिसको सहारा दिया उस मिट्टी ने, अजीम जिसको सहारा दिया उस मिट्टी ने, मेरी ददियाल मुझे हाल दिल बताती है, मेरी ददियाल मुझे हाल दिल बताती है। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। तो मैंने अपने फादर के लिए लिखा था और आप लोग बिल्कुल रिलेट करेंगे तो ज़रा गौर फरमाइएगा कि नहीं पता था मुझको वो इतना प्यारा है, नहीं पता था मुझको वो इतना प्यारा है, डूबते हुए को फ़कत तिनके का सहारा है। नहीं पता था मुझको वो इतना प्यारा है, डूबते हुए को फ़कत तिनके का सहारा है। तो चलो आज हम एक काम करते हैं, जिन रिश्तों को पास से कभी समझा नहीं, उनके लिए आज की शाम नाम करते हैं। अब ये पूरी जो कहानी है बाप के ऊपर है कि एहसानों को अपने रिश्तों में कभी तोलता नहीं, एहसानों को अपने रिश्तों में कभी तोलता नहीं, बच्चों की ख्वाहिशों को कभी भूलता नहीं, धूप में जिसको मैंने डर डर भटकते देखा है, मैंने अपने बाप को वक्त से लड़ते देखा है, मैंने अपने बाप को वक्त से लड़ते देखा है। जो अपने दिल के राज कभी खोलता नहीं, जो अपने दिल के राज कभी खोलता नहीं, दर्द है उसको बहुत मगर वो बोलता नहीं, बिस्तर पे जिसको अक्सर करवटें बदलते देखा है, मैंने अपने बाप को वक्त से लड़ते देखा है, मैंने अपने बाप को वक्त से लड़ते देखा है। और जिन जिनके कोई गवर्नमेंट सेक्टर में होता है, कोई पब्लिक सेक्टर में होता है, प्राइवेट सेक्टर में होता है, कि <clears throat> जिंदगी की मेहनत जिसने बच्चों पे लुटा दी, जिंदगी की मेहनत जिसने बच्चों पे लुटा दी, एक झोले में जिसने अपनी नौकरी बिता दी, जिसको मैंने पसीने में महकते देखा है, मैंने अपने बाप को वक्त से लड़ते देखा है, मैंने अपने बाप को वक्त से लड़ते देखा है। और एंड में है कि हौसला देख हौसला देख खुद वक्त उसका कमाल है, वजह हो कुछ भी मगर ये हुनर बेमिसाल है। एक बाप का जो हुनर होता है कि कितनी मेहनत कर ले, पसीने में डूब रहा है, लेकिन वो कहता नहीं है कि हौसला दे खुद वक्त उसका कमाल है, वजह हो कुछ भी ये हुनर बेमिसाल है, जिसकी परछाई से बुनियाद अजीम रखते देखा है, मैंने अपने बाप को दर दर लड़ते देखा है, मैंने अपने बाप को दर दर लड़ते देखा है।
क्या बात है,
शुक्रिया। और थोड़ा इमोशन से अगर हम मोहब्बत की तरफ थोड़ा सा अगर शिफ्ट करें तो मैंने एक किसी को अगर आप देखते हो और किसी से प्यार हो जाता है, एक तरफा नहीं कहूँगा, किसी भी खूबसूरत हसीन लड़की को देखते हो और आपके दिल में जो भावनाएं होती हैं उसको लेके मैंने लिखा है कि बहा है हुस्न जो सारा, तवज्जो चाहता हूं मैं आपकी प्लीज, कि बहा है हुस्न जो सारा सभी महफिल ने देखा है, बहा है हुस्न जो सारा सभी महफिल ने देखा है, वो बरसातों में उसको मैंने एक नजर से देखा है, बनी जन्नत की जैसे हूर वो कपड़ों में आई थी, मेरे आंखों के दीदों ने यूं पलकें झुकाई थी, दिलों की धड़कनें इस तरह से रुकवाई थी उसने, बड़ी उस शाम में, बड़ी उस शाम में अजब शम्मा जलाई थी उसने, वो रहकर दूर, वो रहकर दूर बस नाजुक परी बनकर गुजरती थी, न होने से जो उसको हमको भी कोई खबर न थी, न होने से जो उसको हमको भी कोई कोई खबर न थी, उसी पल से, उसी पल से जिस पल में आपने उसे देखा कि उसी पल से इसी पल तक जो सब झलका दिया तूने, बहाकर खुशबू जन्नत की मेरा दिल महका दिया तूने, जो है खुशबू, जो है खामोश, जो है खामोश और आला उसका हुस्न जमानों में, मगर मीज़ान उसका है अजीमों आसमानों में, मगर मीज़ान उसका है अजीमों आसमानों में।
ये भी रिलेट करेगा। जी जी इरशाद। हाँ हाँ। उम्दा, बहुत उम्दा।
शुक्रिया बहुत बहुत। और एक मैंने लतीफ़ा लिखा है, एक अधूरे सपने की दास्तान, क्योंकि वक्त थोड़ा कम है तो मैं जल्दी जल्दी बोल देता हूँ कि ये एक अधूरे सपने की दास्तान है कि पैदल चले थे कोचिंग को घर से, पैदल चले थे कोचिंग को घर से, घबरा रहे थे लंबे सफर से, अचानक ही हमको किसी ने पुकारा, देखा जो मुड़कर हंसी था नजारा, सुंदर सी लड़की जो पीछे खड़ी थी, स्कूल में वो मेरे साथ ही पढ़ी थी, सुनो इसके आगे का क्या था नजारा, बुलाने का मुझको किया था इशारा, पहुंचा जो नजदीक पूछा ये उससे, बुलाया क्यों मुझको, क्या चाहती हो मुझसे।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
अब लड़की की तरफ से है कि पढ़ते थे स्कूल में हम तुम, स्टूडेंट्स की वजह से फ्रेंडशिप थी बहुत गुम, सुनकर हमारी जो समझ में आया उसका भी हमने यूं फायदा उठाया, हमने कहा क्या लिफ्ट कोचिंग तक की दोगी, बोली तेरे लिए ही तो है ये स्कूटी रोकी। सुनो किसी ने था फिर से पुकारा, ये अधूरे सपने की दास्तान है कि सुनो किसी ने था फिर से पुकारा, कहा कि नहीं है क्या कॉलेज को जाना, खुली आंख देखा तो पापा खड़े थे और हम अपने Takiye Se Lipte पड़े थे।